पुत्र, तू बहुत मुसीबत में है, कोई काम नहीं बन रहा, चिंता मत कर, सब अच्छा हो जाएगा। माता ने तेरी प्रार्थना स्वीकार कर ली, तू बस माता को फॉलो कर और अपने पांच दोस्तों को भेज दे। Mata Laxmi अर्थात मैं धन की देवी हूं। जिस व्यक्ति पर मेरा कृपा हो जाए उसके जीवन में किसी चीज की कमी नहीं रहती। बेटा, तेरे माता का कृपा पाने के लिए मुझे लाइक, फॉलो, सब्सक्राइब और शेयर करें और चमत्कार देखना। तेरे सारे दुख खत्म और सारी सुख आने वाली है।
Dhanteras पर सुहागिनें घर ले आएं चीजें, हो जाएंगे मालामाल व पूरे साल भर होगी तरक्की। जानने से पहले सभी माताएं बहनें जरूर से वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। Dhanteras के दिन घर में नमक खरीद कर लाना बेहद ही शुभ माना जाता है, इससे कर्ज व दरिद्रता दूर होती है।
अगर आपके पास पैसे नहीं रुकते, तुरंत खर्च हो जाते हैं, तो आप शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी यानी मेरे पास का एक फूल उड़ाए और एक लाल चुनरी में पैसे रखे। आपके पैसे अपने आप कम खर्च होंगे और आपके पास धन दौलत की कमी नहीं होने दूंगी और बरकत बढ़ेगी।
रुको मेरे बेटे, मैं माँ लक्ष्मी आज मैं तुझे बताऊंगी अमीर बनने के उपाय। रात में सोने से पहले कर ले, ये काम चमक उठेगा तेरा भाग्य। अगर तू अपनी माँ लक्ष्मी पे विश्वास रखता है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर। तेरे घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहेंगी। नंबर एक, हमेशा ध्यान रखना, सोते समय आपके पैर दरवाजे की तरफ नहीं होना चाहिए। ऐसा करने से सेहत और समृद्धि की हानि होती है। नंबर दो, रात में सोने से पहले पानी पीकर सोएं। कभी भी झूठे मुंह या बिना पैर धोए भी नहीं सोना चाहिए। नंबर तीन, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार रात को सोने से पहले अपने कमरे में कपूर जलाकर सोना चाहिए। इससे नकारात्मकता दूर होती है और सकारात्मकता का संचार होता है और भाग्य का साथ मिलना शुरू हो जाता है। बेटा, ये उपाय करने से तेरे घर में पैसों की कमी कभी नहीं होगी।
यदि पूजा करते वक्त आपको भी ये तीन संकेत मिले तो समझ जाना कि जल्द ही आपका भाग्य चमकेगा, भाग्य बदलेगा और भाग्य खुल जाएगा। संकेतों को जानने से पहले अगर आप Mata Laxmi को मानते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब या फॉलो करके कमेंट में जय मां लक्ष्मी लिख दे। नंबर एक, अगर आपके द्वारा जलाए गए दिए की लौ कुछ ज्यादा ही ऊपर उठ जाती है तो समझ जाइए आपने भक्ति और श्रद्धा से ईश्वर को प्रसन्न किया है, वे अवश्य ही आपके दुख दूर करेंगे। नंबर दो, पूजा के समय अगर ईश्वर की प्रतिमा या मूर्ति से फूल या माला गिरकर आपके पास आती है तो यह बेहद शुभ संकेत है। इससे पता चलता है कि ईश्वर की कृपा आपके ऊपर मौजूद है और आपकी मनोकामना जल्द ही पूर्ण होने वाली है। नंबर तीन, पूजा के दौरान आपके घर में पिता, गुरु और ब्राह्मण में से कोई भी एक व्यक्ति प्रवेश करता है तो इसे बेहद ही शुभ माना जाता है। आपको कभी भी इन्हें खाली हाथ घर नहीं लौटाना चाहिए।
बेटा, तू बहुत ही जल्द धनवान व्यक्ति बनने वाला है और तेरे पास इतना सारा धन आने वाला है जिसे देखकर तू अपनी माँ की कृपा कुछ समझ ही नहीं पाएगा। मगर तेरी माँ तुझ पर इतनी तेज कृपा करने वाली है और तेरा जीवन धन्य करने वाली है। तो आज अपनी माता के लिए एक सब्सक्राइब कर और कल तक चमत्कार देख, तेरे सारे दुख खत्म और तेरे सारे सुख शुरू होने वाले हैं।
भक्त, आज बहुत ही अच्छा दिन है, तुम्हारी हर मनोकामना पूरी होगी। जय माता दी बोलकर लोगों को वीडियो शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो, तुम्हारा मंगलमय हो।